प्रिय साथीगण, सभी को अल्लाह और आप सबका हार्दिक स्वागत है। तो हम लोग सामूहिक रूप से विश्व न्याय मंदिर का प्रपत्र 30 दिसंबर का हम अध्ययन कर रहे हैं। तो हम अभी तक सिर्फ़ अच्छा तीन पैराग्राफ पढ़ चुके हैं, तीन।
क्लस्टर
तो ये तीन पैराग्राफ नहीं हाँ हाँ अभिगमन के हाँ तो इसका मतलब हम पाँच, छः और सात कर पढ़ चुके हैं और इसके बाद जो आठवां है हाँ समूह क्लस्टरों का अभिगमन के संबंधित।
के अभिगमन के पैराग्राफ पढ़ चुके।
तो प्रिय साथीगण, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारे विश्व न्याय मंदिर पिछले 25 साल के माध्यम 25 साल के दौरान जो भी सेवाएँ, उपलब्धियाँ, सफलताएँ और योजनाबद्ध प्रभु धर्म का विकास के संबंधित हमें मार्गदर्शित किया है और आने वाले नौ वर्ष के लिए हमें जिस तरीके से वो प्रोत्साहित कर रहे हैं और अपनी अपेक्षा भी जता रहे हैं तो हम समझ पा रहे हैं कि जो भी हम अभी तक सेवा दे रहे हैं, देते आ रहे थे और हमारे क्लस्टर्सों के वृद्धि के लिए हमने जो भी सीख प्राप्त किया है उसमें बहुत कुछ हमें अनुभव और सी, सीखने को मिला है। और हमारी क्षमता में अवश्य ही बहुत वृद्धि भी हुई है और हमारी संख्या भी बढ़ी है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो हमारी जो लाइंस ऑफ़ एक्शन है प्रचार प्रसार का और सामूहिक रूप से मतलब लोगों को प्रभुधन में प्रवेश करने के लिए जो हमें आमंत्रित कर रहे हैं, वार्तालाप कर रहे हैं, उन्हें आह्वान कर रहे हैं, इस कार्य को भी हमें और बहुत तेज़ी से आगे ले जाना है। तो क्लस्टरों का अभिगमन के संबंधित हमने सीखा है कि कैसे एक समुदाय जब चयनित एक जगह भौगोलिक दृष्टि से चयनित होता है तो वहाँ पर शुरुआत कैसे की जाती है और कैसे धीरे धीरे जैसे मूल गतिविधि बढ़ती जाती है तो एक क्लस्टर में एक आकार उत्पन्न होता है और एक आध्यात्मिक वातावरण का अनुभव हम करते हैं और फिर एक पहली मील के पत्थर से दूसरे और दूसरी से उसके बाद तीसरी और हमने देखा कि हाउस ऑफ़ जस्टिस ने बताया है कि आने वाले रिजवान तक वो उम्मीद करते हैं कि पाँच हज़ार हमारे समुदाय पूरे विश्व भर में वो दूसरे मील के पत्थर तक पहुँच चुके होंगे। और लगभग 1300 ऐसे समुदाय होंगे जो इससे और अधिक आगे बढ़ चुके होंगे। इसका मतलब तीसरे मील के पत्थर या समुदाय निर्माण के कार्य में काफ़ी उनकी तरफ़ से, सॉरी, वो तो बाद में आएगा, मैं अच्छा थोड़ा आगे बढ़ गया। ये नहीं, ये भी पढ़ा था। तो अब हम जो आठवां गद्यांश को लेंगे तो प्रिय साथीगण तो हमें जिस तरीके से विश्व न्याय मंदिर मार्गदर्शित कर रहे हैं कि नौ वर्षीय योजना का तो वो बता ही रहे हैं, लेकिन हमें आने वाले और भी दूसरे योजनाएँ होंगे तो इस तरीके से रिजवान 2046 तक, यानी अगले 25 वर्ष के लिए हमें विश्व न्याय मंदिर सक्षम बना रहे हैं, हमारे में योग्यता प्रदान कर रहे हैं। और इस तरीके से विभिन्न संस्थाओं का भी जो महत्वपूर्ण योगदान है उसके बारे में भी यहाँ पे बताया गया है। और कुछ विषय ऐसे भी हैं जहाँ पर जिसमें परामर्श सलाहकार महोदयों की तरफ़ से राष्ट्रीय आध्यात्मिक सभा, क्षेत्रीय परिषद और सहायक मंडल सदस्यों की जो भूमिका रही है, स्थानीय आध्यात्मिक सभाओं के बारे में भी बताया गया है। ये भी बात आगे उभर कर आएगा। तो आइए हम इन बातों को याद रखते हुए आगे पढ़ते हैं। सो हमें गद्यांश नंबर आठ से पढ़ना है ना?
जी हाँ, आशिक कुमार के इंदौर से हैं वो आज पढ़ लें तो अच्छा।
सात। अच्छा हाँ आठ। हाँ यहाँ से है ना, हम हम जानते हैं कि
कहाँ से?
हाँ
पेज
हाँ ये हम जानते हैं कि
अनुज हम जानते हैं ठीक है।
हाँ हाँ हम जानते हैं कि कुछ
ओके।
ऐसे क्षेत्र
जी हाँ। हम जानते हैं कि कुछ ऐसे क्षेत्र और देश हैं जहाँ प्रभु धर्म विकास के प्रारंभिक बिंदु पर ही रह गए हैं और ये सुनिश्चित करने की अत्यधिक आवश्यकता है कि बाहरी विश्व ने विकास प्रक्रिया को तीव्र करने के बारे में जो सीखा है, वह इन स्थानों को भी लाभान्वित करे। एक महत्वपूर्ण सीख जो स्पष्ट हो गई है, एक क्लस्टर जहाँ तीसरे मील के पत्थर को पार किया जा चुका है, अत्यधिक महत्व रखता है। एक बार एक ऐसे क्लस्टर में मित्रों ने ऐसी प्रगति के लिए आवश्यक क्षमताएँ विकसित कर ली है और अंतर्दृष्टियों को प्रसारित करने और समुदाय निर्माण प्रयासों के अनुभव साझा करने के साधन साधन मौजूद है, जो आसपास के क्लस्टरों में प्रसार और सुगठन के कार्य में तेज़ी से गति प्राप्त करना संभव हो जाता है।
इसे ध्यान में रखते हुए यह आवश्यक है कि नौ वर्षीय योजना के दौरान विकास की यह प्रक्रिया प्रत्येक देश और प्रत्येक क्षेत्र में कम से कम एक क्लस्टर में तीव्रता के इस स्तर तक पहुँच जाए। ये योजना के मुख्य उद्देश्य में से एक है और इसके लिए इसके लिए कई समर्पित आत्माओं के एकजुट प्रयास की आवश्यकता होगी। इसे प्राप्त करने के लिए कई रणनीतियों को लागू करने के लिए अंतरराष्ट्रीय शिक्षण केंद्र आपके साथ काम करने के लिए तैयार है। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण अंतरराष्ट्रीय और होम फ्रंट पायनियरों की टीमों की तैनाती होगी, जो कार्य करने की रूपरेखा से परिचित है और अनेक वर्षों तक प्रभु धर्म की सेवा के लिए सार्थक मात्रा में समय और ऊर्जा समर्पित करने के लिए तैयार है। आपको राष्ट्रीय आध्यात्मिक सभाओं और क्षेत्रीय बाह्य परिषदों पर उन अनुयायियों को तत्काल प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए आवश्यक प्रभाव डालना है, जो अतीत की अनेक नायक आत्माओं के नक्शे कदम पर चलकर प्रभु धर्म के प्रकाश को हर भूभाग से चमकना सुनिश्चित करने के लिए उठ खड़े हो सकते हैं। सहायता की आवश्यकता वाले स्थानों की ओर पायनियरों का प्रवाह उत्पन्न करने और अन्य माध्यम माध्यमों से सहायता प्रदान करने के लिए हम विशेष रूप से उन देशों, क्षेत्रों और क्लस्टरों जहाँ सामर्थ्य और अनुभव एकत्र हो चुके हैं की ओर देखते हैं। समर्थन का ये प्रवाह एक और तरीका है जिस पर प्रगति के लिए आवश्यक सहयोग और पारस्परिक सहायता की भावना व्यवस्थित कार्रवाई में स्वयं को प्रकट करती है।
क्या एक और पढ़ना है? पढ़ सकते हैं?
आगे कंटिन्यू करो।
हाँ एक और पढ़ लीजिए, फिर दो, हम दो दो करके परामर्श करेंगे।
अच्छा ठीक है।
सुझाव है।
योजनाओं की पिछली श्रृंखलाओं, विशेषकर पिछली पाँच वर्षीय योजना की उपलब्धियाँ शिक्षण कार्य में ज़बरदस्त प्रगति के बगैर प्राप्त नहीं हो सकती थी। इस कार्य का एक महत्वपूर्ण आयाम आध्यात्मिक विषयों पर वार्तालाप से सम्मिलित होने की क्षमता है। वह क्षमता जिससे 2015 में के आपके सम्मेलन में हमारे संदेश में संबोधित किया गया था, जहाँ हमने बताया था कि इस, इसे संस्थान के पाठ्य पाठ्यक्रमों में सहभागिता के माध्यम से और व्यवहारिक अनुभव प्राप्त करने करके कैसे विकसित किया जा, जाता है। यह स्पष्ट है कि जमीनी स्तर पर सामने आने वाली गतिविधि का पैटर्न अनेक प्रकार की परिस्थितियों के द्वारा द्वार खोलता है।
जिसमें ग्रहणशील आत्माएँ कभी-कभी पूरे परिवार या सहकर्मी समूह सार्थक वार्तालाप से भाग ले सकते हैं, जो प्रभु धर्म के उद्देश्य और बाहुल्य में रुचि जगाते हैं। समय के साथ ऐसी कई आत्माएँ बाहु, बाहरी समुदाय के साथ अपने आप को जोड़कर देखने लगती है, खासकर जब वे सेवा के माध्यम से सामुदायिक जीवन में भाग लेने का विश्वास हासिल करती है। बेशक समुदाय किसी व्यक्ति द्वारा बड़े या छोटे किसी भी स्तर पर संबंधता बनाए रखने का स्वागत करता है, फिर भी बाहुला को ईश्वर के प्रकट प्रकट रूप में पहचानना और उन विशेष अधिकारों और जिम्मेदारियों को स्वीकार करना जो बाहरी समुदाय में सदस्यता के साथ विशिष्ट रूप से जुड़े हुए हैं। एक व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास में एक विलक्षण क्षण है।
अरे धीरे फालतू बात ना क्यों टाइम वेस्ट करो।
अनुज थोड़ा उनको अनम्यूट करो, म्यूट करो गुलाब चंद प्लीज। सामुदायिक जीवन में भाग लेने का विश्वास हासिल करती है। बेशक समुदाय किसी व्यक्ति द्वारा बड़े या छोटे किसी भी स्तर पर संबंधता बनाए रखने का स्वागत करता है, फिर भी बाहुला को ईश्वर के प्रकट रूप में पहचानना और उन विशेष अधिकारों और जिम्मेदारियों को स्वीकार करना जो बाहरी समुदाय में सदस्यता के साथ विशिष्ट रूप से जुड़े हुए हैं। एक व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास में एक विलक्षण विलक्षण है क्षण है जो बाहरी गतिविधियों में नियमित भागीदारी अथवा बाहरी सिद्धांतों के समर्थन में आवाज उठाने से बिल्कुल भिन्न है। अनुभव ने दर्शाया है कि समुदाय निर्माण के प्रयासों द्वारा क्षेत्र में बनाया गया वातावरण किसी को भी ये कदम सहजता से उठाने में सक्षम बनाता है। जहां भी ये प्रयास चल रहे हैं, मित्रों के लिए यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि प्रभु धर्म के द्वार खुले हैं और दहलीज पर खड़े लोगों को प्रोत्साहन देना है। और इन क्षेत्रों में जहां इस तरह के प्रयास कुछ समय से भली भांति रूप से स्थापित हो गए हैं, कई अनुयायी ये अनुभव कर रहे हैं कि गतिविधि का एक जीवंत विस्तारित होता पैटर्न स्वाभाविक रूप से परिवारों, मित्रों के समूह और यहाँ तक कि परिवारों के समूह सॉरी और यहाँ तक कि परिवारों के समूह को प्रभु धर्म में प्रवेश करने के लिए तैयार कर सकता है। इन अवसरों में जहां सामूहिक पहचान की भावना साझा करने वालों के बीच समुदाय में शामिल होने को संभावना पर खुले तौर पर और समावेश करते हुए ये चर्चा की जा सकती है। आत्माएँ इस कदम को एक साथ उठाने के लिए आत्माएँ इस कदम को एक साथ उठाने के लिए अधिक सहजता से उत्साहित महसूस कर सकती हैं। बाहरी संस्थाएँ, संस्थाओं विशेष रूप से स्थानीय आध्यात्मिक सभाओं को ऐसी मन स्थिति अपनानी चाहिए जो इस तरह के विकास की अनुमति दें और ये सुनिश्चित करे कि किसी भी प्रकार की बाधा दूर हो।
हाँ जी हाँ बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा फ्रेंड्स यहाँ पर जो दो गद्यांश पढ़े गए हैं, इसमें कई महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। हम लोग <clears throat> बहुत बारीकी में न जाकर जो विश्व न्याय मंदिर का संदेश को हम समझने की चेष्टा कर रहे हैं, उसमें एक तो अपने जो समुदाय की वास्तविकता को ध्यान में रख सकते हैं कि हमने खुद क्या क्या अनुभव किया है, किस तरीके से अपने समुदाय में विकास और मित्रों में की क्षमता बढ़ी है और बहाई समुदाय में सदस्यों की संख्या बढ़ी है। तो इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका पाइनियर्स का है। और पाइनियर्स के मूवमेंट के माध्यम से हम लोग ने हर क्लस्टर जितने भी आज क्लस्टर है, जो तीसरे मील के पत्थर पे पहुँच चुके हैं, इसकी शुरुआत कैसे हुई? ज़रूर वहाँ कोई ना कोई एक सक्षम, एक त्याग भाव वाला मित्र वहाँ पर उपस्थित किया था। वो कहीं आसपास के क्लस्टर से आया होगा या कोई और राज्य से वहाँ पे पाइनियरिंग किया होगा। तो इस तरीके से शुरुआत हुई है और धीरे धीरे <clears throat> ये क्लस्टर ने जैसे जैसे इसमें मित्रों की संख्या बढ़ी और मूल गतिविधि का कार्य बढ़ते गया तो जो शैक्षिक प्रक्रियाएँ हैं उसमें वृद्धि होने लगी। और इसमें हमने देखा है कि हमारी संस्थाओं की तरफ़ से विशेष करके अंतर्राष्ट्रीय शिक्षण केंद्र भी हर वक्त हमें प्रोत्साहित करते हैं, मार्गदर्शित भी करते हैं। और ये पाइनियर्स दोनों प्रकार के हो सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हो सकते हैं और हमारे देश के अंदर या एक राज्य के अंदर भी हो सकते हैं, इंटरनेशनल और होम फ्रंट दोनों। और ये लोग काफ़ी अनुभवी होते हैं, क्योंकि उनको पूरा पता होना चाहिए कि हमारे ग्रोथ प्रोसेस की जो रूपरेखा है वो क्या है।
और किस तरीके से एक समुदाय में विभिन्न आयाम, विभिन्न नीति और लक्ष्य निर्धारित करते हैं और फिर वो लोग अपना पूरा समय तन मन के साथ कभी शॉर्ट टर्म भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म भी होते हैं और इस तरीके से हमारे पास <coughs> बहुत अच्छा अनुभव है पाइनियर्स की सेवाओं के संबंधित। और इसी बात को आगे दोहराते हुए राष्ट्रीय आध्यात्मिक सभाएँ और क्षेत्र परिषदें को भी इस तरीके के मित्रों को चयनित करके जहां जहां भी वो आवश्यकता महसूस करते हैं वहां उनको जाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। और ये पाइनियर्स ही हमें ये भी ज्ञान देते हैं कि उनके पहले भी जो पीढ़ी चली गई है और उसमें भी जो मित्रों ने सेवा दी है वो लोग की तरफ से भी हम हर वक्त प्रेरित होते रहते हैं। तो आज जो कुछ भी सफलता हमें मिली है, जो कुछ भी उपलब्धि है, कभी भी हमें अपने पूर्वज, अपने पहले के जो मित्रों ने सेवा दी है, उसे हम कहीं कभी नहीं बुला सकते हैं। और एक पाइनियर्स की सेवा को सक्षम बनाने के लिए, उसमें सफलता प्राप्त करने के लिए आ, कुछ साधनों की भी आवश्यकता होती है, वो प्रवाह भी हमें जारी रखना है। इस तो इसलिए यहाँ पे फ्लो ऑफ पाइनियर्स के साथ रिसोर्सेज की भी बात विश्व न्याय मंदिर ने की है। साथीगण, मैं अपने सीमित बुद्धि के अनुसार ही बता रहा हूँ, आप भी अपनी प्रतिक्रिया साझा कर सकते हैं। फिर उसके बाद का जो गद्यांश है उसमें जो पिछले पांच वर्षीय योजनाएं या पिछले 25 वर्ष के दौरान जो भी हमने सफलताएं प्राप्त की है उसको भी याद करते हैं, क्योंकि सेवा के पथ पे आगे बढ़ने की जो प्रक्रिया है वो अब एक बहुत ही सुचारू रूप का आकार ले चुका है और श्रृंखलाबद्ध व्यक्तिगत रूप से हम अपनी क्षमताएं बढ़ाते हैं और फिर ये जो ज्ञान हम अर्जित करते हैं और जो हमें सीखने को मिलता है वही सीख के आधार पर हम लोगों को भगवान बहाउल्लाह का परिचय भी देते हैं। तो यहाँ पे एक रेफरेंस भी दिया है कि 29 दिसंबर 2015 के संदेश में भी इस बात पर विश्व न्याय मंदिर ने काफी विस्तार रूप से प्रकाश डाला है। और जब हम बहाउल्लाह के बारे में लोगों को परिचय के लिए वार्तालाप करते हैं तो हम कैसे भूल सकते हैं कि 2017 और 2019 बहाउल्लाह की द्विशताब्दी के वर्ष के दौरान हमने बहुत प्रयास प्रयत्न किया और उसमें भी, उस समय भी विश्व न्याय मंदिर ने हमें मार्गदर्शित किया था और इस तरीके से लाखों की संख्या में हमारे देश में हम लोग ने लोगों के साथ वार्तालाप की, यानी अर्थपूर्ण वार्तालाप। और फिर उनमें एक जागरूकता उत्पन्न किया। और इस तरीके से हमारे जो लोगों के साथ प्रभु धर्म का संदेश देने का जो एक दायरा था, वो काफ़ी विस्तृत हुआ। और यही चीज़ हमने भगवान बाप के भी द्विशताब्दी के समय बाप का परिचय देते हुए साथ साथ हमारा उद्देश्य यही था कि वो भगवान बहाउल्लाह को पहचाने। इस तरीके से हम लोग वार्तालाप करते थे और यहाँ पे कुछ चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग लिखा है कि जब एक व्यक्ति इस अवतार को पहचानते हैं, जब एक व्यक्ति कहता है कि मैं भगवान बहाउल्लाह को इस युग इस युग के अवतार के रूप में स्वीकार करता हूँ तो क्या होता है? तो वो अपना डिक्लेरेशन देता है और उसके साथ साथ जब बहाई संस्था उसको स्वीकार करते हैं तो फिर वो बहाई समुदाय का सदस्य बन जाता है। और सदस्यता, सदस्य बनने के साथ साथ कुछ सदस्यता की अधिकार भी उनको मुहैया कराया जाता है। तो ये एक हर व्यक्ति के, हर बहाई के जीवन में आप स्वयं ही अपने जीवन के बारे में सोच सकते हैं कि जब आपको भगवान बहाउल्लाह का संदेश पहली बार मिला और आपने सत्य का खोज किया और फिर आपने अपनी आस्था जताई तो वो एक ऐसा महत्वपूर्ण क्षण था आपके जीवन में जो आप अगर याद रखते हैं तो आप उसको महसूस कर सकते हैं कि कैसे आपके जीवन में एक आध्यात्मिक परिवर्तन उत्पन्न होने लगा। बल, लेकिन साथ साथ जब हम अभी इतने तेज रफ्तार से हमारे समुदायों में वृद्धि हो रही है तो कई बार बहुत सारे लोग बहाई शिक्षाएँ, बहाई सिद्धांतों को काफ़ी पसंद करते हैं, वो कहते हैं हम आपके साथ हैं। हालाँकि अभी तक शायद हो सकता है कि उन्होंने भगवान बहाउल्लाह को एक ईश अवतार के रूप में पहचाना न हो तो भी ऐसे भी लोगों के साथ हमें अपनी सेवाएँ जारी रखना है और उम्मीद करते हैं कि वो लोग भी ये महसूस करेंगे कि जो उन्हें शिक्षाएँ अच्छी लगती है उसका स्रोत क्या है। और हर लोग, इसलिए हम लोग हर बार अपने चर्चाओं में वाइडर सोसाइटी, बाहरी दुनिया के जो लोग हैं उनके साथ हमारा बहुत खुल्लम खुल्ला आदान प्रदान होता है। और इसीलिए आने वाले जो नौ वर्षीय योजना के लिए जितने भी सम्मेलन का हम आयोजन करेंगे उसमें जितने भी हमारे मित्र हैं उन सबको भी हम आमंत्रित कर सकते हैं। यानी हमारा ये, ये सम्मेलन सिर्फ बहाइयों के लिए नहीं है। आ, कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि हमारे द्वार सबके लिए खुले हैं और वो लोग स्वयं ही आ, हमें हमारी बहाई समुदाय की पहचान करें कि यहाँ पर इतनी सारी गतिविधि चल रही है, इतने सारे लोग एकत्रित हो रहे हैं, परिवार अपने तरफ से भौतिक भौतिक भक्तिपरक बैठक कार्य के कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, बच्चों की नैतिक कक्षाओं का संचालन होता है, किशोर किशोरियों के आध्यात्मिक सशक्तिकरण के लिए सेवा होती है, स्टडी सर्कल्स होता है, फिर कई समुदाय में सामाजिक क्रियाएं भी चल रही है, फिर कई मित्रगण संवाद के कार्यक्रम में भी भाग लेते हैं ताकि वो समाज में जो आवाज़ें उठाई जा रही है उसमें भी बहाई शिक्षाओं को वो लोगों के साथ साझा कर सकें। तो ये सारे अवसर, बहुत सारे अवसर हमारे पास आज हमें मिल रहा है। तो इसका भी हम अगर सदुपयोग करेंगे तो धीरे धीरे एक तरफ तो बहाई जो एक आइडेंटिटी है, अपना जो परिचय है, वो भी लोगों को मिलेगा और वो लोग भी आकर्षित होंगे। तो इसमें स्थानीय आध्यात्मिक सभा की भूमिका को भी दोहरा याद रखते हुए हाउस ऑफ जस्टिस कहते हैं कि स्थानीय आध्यात्मिक सभा को काफी सतर्क और रहना है कि कोई प्रकार की बाधा न आए कोई भी समुदाय में, कि लोगों को लगे कि ये बहाई है और वो बहाई नहीं है। हमारे लिए हमारा उद्देश्य संपूर्ण मानव जाति के कल्याण के लिए है। हम जो भी सेवाएं दे रहे हैं वो सबके हित में है और सबके एक बेहतर समाज के लिए अपनी सेवाएं हम दे रहे हैं। तो किसी को भी ऐसा महसूस न हो कि हमारे यहाँ कोई प्रकार का ऐसा दल बना हुआ है कि इसको हम चाहते हैं कि वो हमारे साथ हैं और दूसरे को हम नहीं, ऐसा नहीं है। हम संपूर्ण मानव जाति के चाहने वाले में से हैं और हमारा सबके साथ प्रेम पूर्वक बर्ताव और सेवा हम जो दे रहे हैं वो सबके लिए है। तो साथीगण मैं जो समझ पाया हूँ मैंने आपसे साझा किया, लेकिन आप भी अपनी तरफ़ से अपने विचार अगर साझा करें तो और अच्छी तरीके से हमें स्पष्ट रूप से जो विश्व न्याय मंदिर हमें मार्गदर्शन दे रहे हैं वो समझ आएगा।
इस पायोनियर्स के पायोनियर्स के बारे में क्या कोई ऐसा एक योजनाबद्ध तरीके से ये कोई कार्यक्रम में बन सकता है कि किस राज्य से कितने पायनियर्स जाएँगे, या किसी का कोई लक्ष्य हो, या राष्ट्रीय स्तर पर कितने पायनियर्स मूवमेंट करेंगे, अंतरराज्यीय, या इस तरीके से कोई अभी तक कोई निर्धारित किया गया है कि इस आगामी नौ साल में इतने पायनियर्स हमें भेजने हैं, इतने पायनियर्स हमें इस स्तर पे ऐसा कुछ है या कोई भी आदमी कहीं भी चला जाए अपनी मर्ज़ी से?
धन्यवाद। नहीं, आगामी नौ वर्ष के लिए तो अभी तक तो कोई ऐसी योजना नहीं बनाई है, लेकिन पिछले वर्षों के पिछले जो योजनाएँ जो पारित हो चुकी है, पारित हो चुकी है, उसका अनुभव हमारे पास है। तो ये विषय हमारी जो संस्थाएँ हैं, राष्ट्रीय आध्यात्मिक सभा और क्षेत्रीय परिषद और फिर सलाहकार और सहायक मंडल सदस्यों के साथ परामर्श करके वो लोग निर्धारित करेंगे, क्योंकि वो हर राज्य में, हर क्षेत्र में, हर यानी जो क्लस्टर्स हैं, जितने भी समुदाय हैं, उसको देखते हुए। लेकिन उद्देश्य क्या है कि हमें जितने भी हमारे समुदाय हैं, जहाँ जहाँ पर भी हमें पाइनियर्स भेजने की आवश्यकता हम समझते हैं, उसको पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो ये अभी, ये एक्चुअली संस्था के स्तर पर परामर्श के बाद ही हमें स्पष्ट पता चलेगा कि हमारे देश में या अलग अलग राज्यों में किस प्रकार के पाइनियर और कितनी संख्या में पाइनियर्स की आवश्यकता है। अगर कोई और मित्र को इसके विषय, इस विषय पे कोई और ज़्यादा वो अगर हाँ हमें बता सकते हैं तो लेकिन ये एक इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। साथीगण, आप में से तो आने वाले योजना के लिए तो अभी वो रूपरेखा तैयार नहीं हुआ है। पहले तो
संदीप मलिक जी कुछ कहना
एक असेसमेंट। हाँ जी हाँ श्री संदीप जी हाँ आपका स्वागत है श्री संदीप जी। बहुत दिनों के बाद आपके दर्शन हो रहे हैं।
अल्लाह बस। नहीं हम पीछे आपके सभी प्रोग्राम में आपके साथ थे।
अच्छा आप थे? और मैंने मैंने ख्याल नहीं किया, सॉरी, मेरे को लगता है मेरा स्क्रीन। जी जी, मैं आज आपको देखा।
हाँ हाँ।
Thank you.
दो तीन चीज जो हम पिछले दो तीन दिनों में समझ पाए हैं कि एक तो हमको करना है कि, कि विश्व के प्रत्येक क्लस्टर में विकास के कार्यक्रम को स्थापित करना है जो आपने पिछले में बताया।
उसके साथ अभी जो क्लस्टरों का समायोजन करना, छोटा करना, बड़ा करना, ये संस्थागत रूप से होंगी।
हम्म। आकलन करने के बाद हम्म,
हाँ, आकलन करके हम उसको समायोजित कर सकते हैं कि कैसे हम उन लक्ष्यों को प्राप्त करें कि दुनिया के कोने कोने तक विकास के कार्यक्रम को लेके जाना है। इस पैराग्राफ में जो पायनियर की बात हो रही है तो हमको अंतर्राष्ट्रीय या होम फ्रंट पायनियर, अंतर्राष्ट्रीय पायनियर के बारे में जैसे इससे पहले वाले पैराग्राफ में भी न्याय मंदिर कह रहा है कि कुछ देश या प्रदेश ऐसे हैं जहाँ पे विकास के कार्यक्रम का कम से कम एक क्लस्टर ऐसा हो जो तीव्र गति से आगे बढ़ता हो, मतलब थर्ड माइलस्टोन वाला अनुभव उसके पास हो। वो प्रत्येक राज्य पर भी लागू होगा कि हर राज्य में कोई एक ऐसा क्लस्टर हो जिसके पास पर्याप्त सीख हो और उन सीखों के आधार पर अन्य क्लस्टरों को हम मदद कर सकते हैं। जैसे अगर बिहार के परिप्रेक्ष्य में हम देखें तो हमारे पास बिहार शरीफ है, अलौली है, यहाँ की हम पाँच हजार से ज्यादा गतिविधियां एक क्लस्टर के अंदर में कर रहे हैं, तो वो एक सीख का केंद्र है हमारे लिए। तो उसके आधार पर वहाँ जब ये बड़े पैमाने पे अगर सीख का केंद्र बन के कोई सघन रूप से उभरता है कोई क्लस्टर, तो वहाँ पे हमारे पास मानव संसाधन भी होते हैं और हमारे पास अनुभव भी होता है। उन्हीं अनुभवी लोगों की मदद से हम होम फ्रंट पायनियर अपने राज्य के लक्ष्य को पूरा करने के लिए कर सकते हैं। जो मान लीजिए हम इस साल अभी हम सौ क्लस्टर पे हैं और अगले एक साल में हमको 200 क्लस्टर में जाना है या डेढ़ सौ क्लस्टर में, तो हम वहाँ देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ यहाँ से जो हमारे रिसोर्स तैयार हुए हैं, जो सघन क्लस्टर है, जो अग्र, अग्रणी क्लस्टर है, उनके रिसोर्स को हम कैसे उपयोग कर सकते हैं। तो ये इस जो इस पैराग्राफ में जो हम समझ पा रहे हैं, इसी तरह प्रत्येक देश से भी अनुभव का है, अनुरोध किया गया है कि हर देश में कम से कम एक क्लस्टर इस तरह के अग्रणी क्षमता वाले हों, तो वहां के लिए अगर जरूरत होगा तो अंतर्राष्ट्रीय पायनियर की भी जरूरत हो सकती है। लेकिन मुख्य रूप से जो हमको सोचना है, अपने राज्यों को हम कैसे हर राज्य के प्रत्येक क्लस्टर तक हम विकास के कार्यक्रम को लागू करें और उसमें एक बड़ा योगदान हम पायनियरों का भी ले सकते हैं। उसके लिए संस्थाओं को भी, काउंसिल को, एनएसए को कहा गया मदद करने के लिए। तो ये जो मेरी समझ है वो हमने शेयर किया। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। हाँ बहन, I saw Miss Ziba's hand, but after her maybe you can speak, Mrs.
या मैं कुछ बोलूं? मैं okay Okay okay
Munje. Uh, yeah, please. It's very interesting uh, what Mr. Sandeep Malik has just shared.
Alaba.
जी हाँ, allowed, हाँ.
लाओ।
हाँ एक्चुअली संदीप जी ने बहुत अच्छा बोला कि पाइनियर का जो रिसोर्स है हमें खास करके देखना पड़ेगा उन क्लस्टरों में जो कि बहुत अग्रिम है मतलब जो कि बहुत आगे बढ़ चुका है।
जी। जी एडवांस्ड हाँ।
एक्चुअली एडवांस क्लस्टर जिसको बोलते हैं।
हम्म,
एक्चुअली लास्ट ईयर जो था तो हमने भी मतलब हमारे यहाँ कम से कम ऐसे सात आठ पाइनियर्स के लिए मतलब पाइनियर्स हमें मिले थे। तो पाइनियर्स को हमने कुछ कैटेगरीज में देखा था। लाइक कुछ family as a pioneer family पूरी फैमिली जा रही है, या हमें कुछ स्टूडेंट पाइनियर्स मिले थे, कुछ यूथ पाइनियर्स मिले थे, कुछ टीचर्स थे जो पाइनियर्स के रूप में।
hmm,
तो इस तरह के सात आठ लोग थे जो पाइनियर्स के रूप में सेटल्ड हुए।
हम्म,
They might not be from the advance cluster but उनका कुछ एक्सपीरियंस था। और तो इस तरीके से हमने देखा कि एक्चुअली हर एक राज्य का जो लक्ष्य होता है, जैसे वेस्ट बंगाल का जो लक्ष्य था उसको पूरा करने के लिए हमने छह सात महीने के लिए उन पाइनियर्स को भेजा था।
हम्म,
और वो बिल्कुल मतलब जिस उम्मीद से भेजा गया था उसी तरीके से एक्चुअली पाइनियर का जो नेचर है वो अलग अलग हो सकता है। और रिक्वायरमेंट जो होता है एक राज्य का, ये इंटर स्टेट भी हो सकता है या विद इन द स्टेट भी हो सकता है।
हम्म।
एक क्लस्टर का रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही हमें पाइनियर के लिए तैयार करना पड़ेगा। Thank you.
जी हाँ ये भी बहुत सही आपने बताया कि ये अनुभव भी हमारे पास है। मिसेस मुंजे आप कुछ हमारे आपके विचार साझा करना चाहते
मुझे भी एग्जैक्टली जो जेबा जेबा ने अभी बताया, मुझे भी वही बताना था कि देखिए अब जब पहले हम लोग जब गए थे पायनियरिंग पचास साल पहले और उससे पचपन साल पहले तो उसका तो अलग था, जैसे एक देश से दूसरा देश हम गए, मगर फिर एक दूसरा देश से अपना, फिर अपना देश में आए, अपना सिटी में जहाँ पर बहाई का बहुत ज़्यादा संख्या थे दिल्ली में, वहाँ पर भी एनएसए लेटर लिखा, बोला आपका फैमिली को पायनियरिंग के लिए बुला रहे दिल्ली।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो अलग अलग <clears throat> सिचुएशंस के लिए होता है जो, जो पायनियरिंग के लिए। और एक सिर्फ़ मैं इतना ऐड करना चाहती हूँ कि अपना एक अपना छोटा सा शहर भी, जैसा मैं ग्वालियर में हूँ, अगर मैं एक सेक्टर में रह रही हूँ और यह हमारा कार्यक्रम ठीक चल रहा है, अब मैं देखती हूँ कि कहीं और दूसरा सेक्टर में, हमें अपना सिटी में वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो वहाँ हम शॉर्ट टर्म के लिए भी जाके वहाँ पायनियर एक छोटा सा अपना रह सकती हूँ, छोटा सा रेंट लेके घर जो भी करके अपना सुविधा से, या अगर हमारा कॉलेज उस आसपास में है, कोई स्टूडेंट है तो हमारा हम उस तरफ़ शिफ्ट कर सकते हैं। वो सहायता करने अपना सेक्टर से दूसरा सेक्टर में जाने के लिए, मदद के लिए, तो वो भी एक छोटा सा पायनियरिंग। तो पायनियरिंग का जो है, जो पहले जो कहते थे एक देश से दूसरा देश का जाता था या एक शहर से दूसरा शहर जाना, वो अब थोड़ा सा बदलाव आके देखिए ये छोटे छोटे शॉर्ट टर्म पायनियरिंग भी होता है।
अवधारणा जी।
ये मैं मुझे खाली कहना था।
जी हाँ ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण बात आपने बताई। जो अग्रणीय क्लस्टर है उसमें कुछ क्षेत्र में जहाँ पे सघन विकास के कार्यक्रम चल रहे हैं लेकिन कुछ और इलाके होंगे उसी शहर में जहाँ पर पाइनियर्स की आवश्यकता होगी। तो हमारा दिल्ली का भी ऐसा अनुभव रहा है, कभी नोएडा भेजा है, ग्रेटर नोएडा, ये आसपास के हैं। दिल्ली का तो वो पूरा एक सब रीजन है। हमारे एक क्लस्टर के साथ आठ और क्लस्टर्स हैं और वहाँ पर भी हम लोग पाइनियर्स भेजते हैं और शॉर्ट टर्म हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म भी हम सोचते हैं। तो यहाँ पर पाइनियर्स की महत्व जैसे हाउस ऑफ़ जस्टिस यहाँ बता रहे हैं कि वो पाइनियर को भली भांति जानकारी होनी चाहिए कि सघन विकास के लिए क्या क्या चीज़ की आवश्यकता है, उसमें वो अनुभव होना चाहिए।
Thirty लास्ट थर्टी सेकेंड्स.
और फिर संस्था की तरफ़ से भी जो सहायता की आवश्यकता होती है वो भी पाइनियर्स को दिया जाता है ताकि वो पूरे तन मन के साथ।